अस्सलाम वालेकुम सर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह है एप्लीकेशन ऑफ Hyperconjugation. जैसे जो फर्स्ट लेक्चर था उसमें हमने Hyperconjugation को इन डिटेल डिस्कस किया है, Hyperconjugation की टाइप्स को डिस्कस किया है और Hyperconjugation की एक एप्लीकेशन को डिस्कस किया है, स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation। तो नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर है इसमें हम डिस्कस करेंगे stability of free radicle. Free radicle क्या है हमारे पास? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है। Free radicle are electron deficient species. For example जो free radicle की स्टेबिलिटी है वो डिपेंड किस पे करती है? तो stability of free radicle, stability of free radicle directly proportional होगी number of hyperconjugated structure, जिसको मैंने एब्रीवेशन में लिख दिया है H C S, hyperconjugated structure. और ये जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे number of alpha hydrogen atom. तो number of alpha hydrogen atom, तो जितने अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा उतने हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर ज्यादा, और जितने हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर ज्यादा उतना रेडिकल की स्टेबिलिटी भी ज्यादा। फॉर एग्जांपल हमारे पास कुछ फ्री रेडिकल्स हैं, ये हमारे पास सिंपल एक रेडिकल है methyl free radicle C H three. ये हमारे पास एक इथाइल रेडिकल है जिसको हम कहते हैं इथाइल free radicle. एक हमारे पास रेडिकल है ये आइसोप्रोपाइल free radicle, और एक हमारे पास रेडिकल आ जाता है यहाँ पर टर्शरी ब्यूटाइल free radicle. यहाँ पर अगर हम टर्शरी ब्यूटाइल free radicle की बात करें तो टर्शरी ब्यूटाइल free radicle में ये जो कार्बन है ये सारी की सारी कार्बन कौन सी कार्बन है? अल्फा कार्बन है। इसमें कौन सी अल्फा कार्बन है? ये भी अल्फा कार्बन है, ये भी अल्फा कार्बन है। और ये जो इथाइल free radicle है इसमें ये अल्फा कार्बन है, मिथाइल में कोई अल्फा कार्बन नहीं होती। तो मैं कहता हूँ ये हमारे पास स्ट्रक्चर नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है एंड ये फोर है। तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन किसमें ज्यादा है? मिथाइल में क्या है? नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन वो क्या है? जीरो। इसके हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर कितने बनेंगे? Hyper conjugated structure भी जीरो बनेंगे। अगर हम मिथाइल free radicle की बात करें तो उसमें एक अल्फा कार्बन है और अल्फा कार्बन पर तीन हाइड्रोजन लिंक हैं, तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जो है हमारे पास वो तीन है। तो इसके जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे वो भी कितने बनेंगे हमारे पास? तीन हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे। अगर हम स्ट्रक्चर थ्री की बात करें आइसोप्रोपाइल रेडिकल की, तो उसमें दो अल्फा कार्बन है और दोनों अल्फा कार्बन पर तीन तीन अल्फा हाइड्रोजन है। तो total number of alpha hydrogen कितनी हो गई हमारे पास? सिक्स। अल्फा हाइड्रोजन अगर सिक्स है तो हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर जो बनेंगे वो भी हमारे पास सिक्स ही बनेंगे। इन स्ट्रक्चर के अलावा सिक्स और स्ट्रक्चर बनेंगे। अगर मैं स्ट्रक्चर नंबर फोर की बात करूं, टर्शरी ब्यूटाइल free radicle की बात करूं, तो इसमें जो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन है वो नाइन है। तीन ये, तीन ये अल्फा हाइड्रोजन एंड तीन ये अल्फा हाइड्रोजन। तो इस केस में जो हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे हमारे पास वो भी कितने बनेंगे? नाइन बनेंगे। और जिसके जितने ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर होंगे वो उतना ज्यादा स्टेबल होगा। तो यहाँ पर हम ये लिखेंगे, स्टेबिलिटी आर्डर में लिखेंगे कि स्ट्रक्चर फोर जो है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, उसके बाद स्ट्रक्चर थ्री होगा, उसके बाद स्ट्रक्चर टू होगा एंड then उसके बाद स्ट्रक्चर वन होगा। थोड़ा सा एक free radicle को देख लेते हैं कि इसमें Hyperconjugation होती कैसे है, तो हम एग्जाम्पल में डिस्कस कर लेते हैं सिर्फ और सिर्फ इथाइल free radicle को। तो ये जो हमारे पास है इथाइल free radicle जो है, इस केस में देखें ना, सी एच थ्री ग्रुप जो है वो लिंक है सी एच टू के साथ, जिस पर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अब इसमें Hyperconjugation होगी कैसे? ये एक इलेक्ट्रॉन कार्बन यहां पर शेयर करेगी और एक इलेक्ट्रॉन ये यहां पर शेयर होगा। तो ये इलेक्ट्रॉन किस पर शिफ्ट हो जाएगा? हाइड्रोजन एटम पर शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ही हाइड्रोजन एटम पे शिफ्ट होगा, अब हमारे पास जो नेक्स्ट कंजुगेटेड जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी वो कौन सी होगी? ये हाइड्रोजन, ये कार्बन, ये double bond C H two आ गया, और यहां पर भी क्या होगा? हाइड्रोजन होगा। अब इस हाइड्रोजन पर क्या होगा? एक फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। नेक्स्ट जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी वो क्या बनेगी हमारे पास? वो ये होगी कि इस कार्बन और हाइड्रोजन के दरमियान जो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शेयर्ड होगा, ये हाइड्रोजन अपने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट करेगी, तो ये इलेक्ट्रॉन किस पर शिफ्ट हो जाएगा? हाइड्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो कैनोनिकल फॉर्म हमारे पास बनेगी, नेक्स्ट जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा हमारे पास, इस हाइड्रोजन पर फ्री इलेक्ट्रॉन होगा, free radicle बनेगा, और यहां पर हमारे पास क्या बनेगा? सी एच टू बनेगा। नेक्स्ट जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर होगा वो हमारे पास क्या होगा? ये दोनों सिग्मा इलेक्ट्रॉन में से कार्बन अपने एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे शेयर करेगी, ये हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे शेयर करेगी, और ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पे शेयर हो जाएगा? दोबारा कार्बन पे शेयर हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो हमारे पास कैनोनिकल फॉर्म बनेगी, नेक्स्ट जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा वो कौन सा बनेगा? ये हाइड्रोजन, ये कार्बन, ये हाइड्रोजन, इन दो हाइड्रोजन का कार्बन के साथ लिंक, फिर double bond C H two, और यहाँ पर एक हाइड्रोजन जिस पर क्या रहेगा? free radicle रहेगा। अब जरा यहाँ पर ये देखें, ये जो पाई बॉन्ड बना था इसमें ये जो दो इलेक्ट्रॉन है, इन दो इलेक्ट्रॉन में अब एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होगा, ये हाइड्रोजन भी अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट करेगी, और ये इलेक्ट्रॉन किस पर शिफ्ट हो जाएगा? कार्बन पे शिफ्ट हो जाएगा। तो जो नेक्स्ट कैनोनिकल फॉर्म बनेगी हमारे पास, नेक्स्ट जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा स्टूडेंट हमारे पास, तो वो कुछ इस फॉर्म में बनेगा। ये सी एच थ्री दोबारा रिकवर हो जाएगा और सी एच टू पर क्या आ जाएगा हमारे पास? फ्री इलेक्ट्रॉन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। तो ये हमारे पास स्ट्रक्चर वन था, ये इसका दूसरा कैनोनिकल फॉर्म, ये थर्ड कैनोनिकल फॉर्म, ये फोर्थ कैनोनिकल फॉर्म और ये फिफ्थ। तो जरा फिफ्थ और वन को देखें तो दोनों बिल्कुल सेम है। तो हम कहते हैं कि इसकी जो तीन अल्फा हाइड्रोजन होने की वजह से जो कैनोनिकल स्ट्रक्चर बने हैं वो कौन कौन से बने हैं? दूसरा कैनोनिकल स्ट्रक्चर बना है, तीसरा कैनोनिकल स्ट्रक्चर बना है, एंड नंबर फोर जो है ये कैनोनिकल स्ट्रक्चर बना है। अगर तीन अल्फा हाइड्रोजन तो तीन कैनोनिकल स्ट्रक्चर, तीन हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर। अगर अल्फा हाइड्रोजन पांच हो जाते हैं तो पांच हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर, और अगर अल्फा हाइड्रोजन सिक्स हो जाते हैं तो सिक्स हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर, और अगर अल्फा हाइड्रोजन नाइन हो जाते हैं तो नाइन हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे। तो किसी भी free radicle की स्टेबिलिटी को देखना हो तो हम सिंपल free radicle की स्टेबिलिटी को Hyperconjugation की बेस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि कौन सा free radicle जो है वो ज्यादा स्टेबल होगा और कौन सा free radicle लेस स्टेबल होगा। नेक्स्ट जो हमारी एप्लीकेशन है Hyperconjugation की, वो है हमारे पास स्टेबिलिटी ऑफ अल्काइन। तो यहां पर हम डिस्कस करेंगे स्टेबिलिटी ऑफ Alkene, सॉरी अगर हम स्टेबिलिटी ऑफ Alkene की बात करें तो स्टेबिलिटी ऑफ Alkene में हम कहते हैं कि Hyperconjugation की टाइप्स कौन सी होती है। तो जिस तरह हमने पहले लेक्चर में डिस्कस कर लिया है कि जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन होंगे वो इन्वॉल्व होंगे कॉन्जुगेशन में, किसके साथ कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व होंगे? विद पाई बॉन्ड। तो ये टाइप है हमारे पास कॉन्जुगेशन की इन Alkene. Alkene में कुछ हम स्ट्रक्चर को लिखते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक Alkene है C H three bond C H double bond C H two. Next है हमारे पास C H three bond C H two bond C H double bond C H two. तो पहला वन प्रोपीन है, सेकंड वन ब्यूटीन है, और थर्ड में हम लिख देते हैं आइसो पेंटीन।
ये सी एच थ्री, ये सी एच हो गया, ये सी एच थ्री हो गया, यहाँ पर ये सी एच हो गया, डबल बॉन्ड, ये सी एच टू हो गया। यहाँ पर मैंने तीन अल्कीन को सिंपल लिखा है। अगर मैं इन तीन अल्कीन की स्टेबिलिटी को डिस्कस करूं तो मैं कहता हूं ये स्ट्रक्चर नंबर वन है हमारे पास, ये स्ट्रक्चर नंबर टू है और ये स्ट्रक्चर नंबर थ्री है। तो सिंपल हम सबसे पहले क्या करेंगे, अल्फा कार्बन को देखेंगे, अल्फा कार्बन कौन कौन सी है। तो ये जो हमारे पास कार्बन है, इस कार्बन को हम कहते हैं अल्फा कार्बन। स्ट्रक्चर टू में देखें तो इसमें ये अल्फा कार्बन है, सी एच टू वाली, ये अल्फा कार्बन है। और अगर स्ट्रक्चर थ्री को देखें तो हम कहते हैं ये अल्फा कार्बन है, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप ये है तो फंक्शनल ग्रुप वाली कार्बन, सॉरी स्ट्रक्चर टू में अल्फा कार्बन जो है ये सी एच टू वाली है, जो डबल बॉन्ड वाली कार्बन के साथ डायरेक्ट लिंक कार्बन होगी उसको हम अल्फा कार्बन कहते हैं। तो स्ट्रक्चर नंबर वन में देखें तो अल्फा कार्बन में कितने हाइड्रोजन है, नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन हमारे पास कितने हैं जी, थ्री। तो इसके हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर जो बनेंगे वो भी कितने बनेंगे स्टूडेंट, थ्री बनेंगे। अगर हम सेकंड स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करें तो मैं कहता हूं उसमें जो अल्फा हाइड्रोजन है वो दो है, तो number of alpha hydrogen atom दो होने की वजह से इसके जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे हमारे पास वो भी सिर्फ और सिर्फ दो बनेंगे, इसके अलावा दो बनेंगे। अगर मैं स्ट्रक्चर थ्री की बात करूं तो उसमें जो कि नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जो है वो एक है, इसके जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे वो भी कितने बनेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक ही बनेगा। तो सबसे पहले जो अल्कीन है इसके हम एग्जांपल को डिस्कस करते हैं, इसके हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर को देखते हैं। अगर मैं स्टेबिलिटी ऑर्डर लिखूं तो मैं सिंपल यही लिखूंगा कि जो स्ट्रक्चर वन है ये ज्यादा स्टेबल है as compare to two, and two ज्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू थ्री। यहाँ पर हमने स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ अल्कीन को डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पर जरा ये देखें, एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं कि हाइपर कंजुगेशन होती कैसे है अल्कीन के केस में। ये सी एच थ्री ग्रुप और ये अल्कीन, तो अल्कीन के केस में ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट होंगे और ये डबल बॉन्ड किस पर शिफ्ट हो जाएगा हमारे पास, सी एच टू पर शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ही डबल बॉन्ड सी एच टू पर शिफ्ट होगा तो मैं कहता हूं इस हाइड्रोजन का कार्बन के साथ कोई बॉन्ड नहीं होगा, इसको हम नो बॉन्ड रेजोनेंस इसी वजह से कहते हैं। यहाँ पर carbon carbon double bond formation होगी और आगे कार्बन का सिंगल बॉन्ड, और यहाँ पर सी एच टू पर दोनों इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो गए तो कौन सा चार्ज आएगा, माइनस का चार्ज आएगा, तो माइनस का चार्ज यहाँ पे शिफ्ट होगा। नेक्स्ट जो इसकी कैनोनिकल फॉर्म होगी वो क्या होगी हमारे पास स्टूडेंट, ये दोनों हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट होंगे, जैसे ही यहाँ पे शिफ्ट होंगे तो इस हाइड्रोजन कार्बन का कोई बॉन्ड नहीं रहेगा, तो दो हाइड्रोजन के साथ कार्बन का bond simple C H two और फिर सी एच टू माइनस, ये सी एच है, इसके साथ कार्बन का डबल बॉन्ड और माइनस। नेक्स्ट जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी, जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी वो क्या होगी हमारे पास, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट करवा दें। जैसे ही दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट करवाएंगे तो ये हाइड्रोजन कार्बन, फिर ये हाइड्रोजन, और इस हाइड्रोजन के साथ कोई भी बॉन्ड नहीं होगा। ये डबल बॉन्ड सी एच टू और यहाँ पर सी एच टू पर माइनस का चार्ज आएगा। नेक्स्ट जो हमारे पास स्ट्रक्चर बनेगा, जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा, जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी, अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव करेंगे। इस कार्बन पर देखें ना इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो ये नेगेटिव चार्ज जो है वो यहाँ पर शिफ्ट होगा। नेक्स्ट जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी हमारे पास वो कुछ इस फॉर्म में बनेगी। अब जो पहले वाला स्ट्रक्चर है ना दोबारा वही बन गया हमारे पास। जरा यहाँ पर ये देखें ना, ये सी एच टू फॉर्मेशन होगी और ये दोबारा अल्कीन बन गई। तो मैं कहता हूँ ये स्ट्रक्चर वन था, ये कैनोनिकल फॉर्म वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है और यहाँ पर ये क्या है, फाइव है। तो फाइव और वन को देखें तो सेम है, तो मैं कहता हूँ इसके जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर हैं तीन अल्फा हाइड्रोजन होने की वजह से सिर्फ तीन है। तो जितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतने हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर होंगे, और जितने ज्यादा हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर होंगे अल्कीन की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा इंक्रीज करेगी। अच्छा, यहाँ पर ना दो टाइप्स हैं हाइपर कंजुगेशन की, अलहदा से इन टाइप्स को हम कहते हैं। एक को हम कहते हैं आइसोवैलेंट, आइसोवैलेंट Hyperconjugation, और दूसरी जो टाइप है उसको हम कहते हैं sacrificial hyperconjugation. H C stand for hyperconjugation. तो आइसोवेलेंट हाइपर कंजुगेशन का क्या मतलब है? नंबर ऑफ बॉन्ड या नंबर ऑफ बॉन्ड भी हम कह सकते हैं और नंबर ऑफ वैलेंसी भी कह सकते हैं, रिमेन सेम। कि जो आइसोवैलेंट हाइपर कंजुगेशन होगी इसमें जो नंबर ऑफ बॉन्ड है वो सेम रहते हैं, डिक्रीज या इंक्रीज नहीं होते। डिक्रीज ना होने की री-, अ, ना होने मतलब किस में नहीं होते डिक्रीज। फॉर एग्जांपल इसकी एग्जांपल में हम लिखेंगे Carbocation एंड हम लिखेंगे free radicle and free radicle. इसमें जो हाइपर कंजुगेशन होती है वो कौन सी होती है स्टूडेंट? आइसोवैलेंट होती है। और सेक्रीफिशियल हाइपर कंजुगेशन की अगर मैं बात करूं तो ये सेक्रीफिशियल हाइपर कंजुगेशन हो, होती क्या है हमारे पास? Number of bond in some canonical form decrease, कि कुछ ऐसी कैनोनिकल फॉर्म होगी जिसमें डबल ऑफ जो नंबर ऑफ बॉन्ड है वो क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे। ये एग्जांपल लेते हैं तो ये एग्जांपल हम किस में लेंगे, for example in case of alkene. अब जरा हमने अल्कीन की एग्जांपल डिस्कस की है, उसके हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर देखे हैं, तो उसके नंबर ऑफ बॉन्ड भी गिन लेते हैं कि क्या वाकई ही कोई बॉन्ड सेक्रीफाइस कर रहा है यहाँ पर, क्या वाकई ही नंबर ऑफ बॉन्ड में कमी आ रही है या नहीं आ रही। जरा ऊपर देखें ना, जिस तरह मैंने ये वन प्रोपीन के हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनाए हैं, पहले मॉलिक्यूल में देखें ना तो नंबर ऑफ बॉन्ड कितने हैं, नंबर ऑफ बॉन्ड को मैं यहाँ पे कहता हूँ ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, इस हाइड्रोजन के साथ फाइव, ये सिक्स, ये सेवन और ये दो हाइड्रोजन के साथ एट और नाइन। तो नंबर ऑफ बॉन्ड यहाँ पर कितने हैं, नाइन है इसमें। अब जरा यहाँ पर ये देखिए नंबर ऑफ बॉन्ड दूसरे स्ट्रक्चर में कितने हो गए, ये एक, ये दो, तीन, चार, एक इस हाइड्रोजन के साथ पांच, ये छह और ये दो हाइड्रोजन के साथ कितने बॉन्ड हो गए, आठ बॉन्ड हो गए। Mean number of bond decrease हो गए। किसमें डिक्रीज हो गए, एक कैनोनिकल फॉर्म में डिक्रीज हो गए। किसकी कैनोनिकल फॉर्म में डिक्रीज हो गए, अल्कीन की कैनोनिकल फॉर्म में डिक्रीज हो गए। तो जो अल्कीन की कैनोनिकल फॉर्म है उसमें जो double bond, double bond sorry number of bond है वो क्या हो जाते हैं, डिक्रीज हो जाते हैं। अब जरा यहाँ पर ये देखें, इसमें भी क्या होगी, नंबर ऑफ बॉन्ड एट है, वन टू थ्री फोर, ये फाइव, ये सिक्स और ये टू एट। तो इसमें भी एट बॉन्ड हैं। और यहाँ पर अगर देखें one two three four five इस हाइड्रोजन के साथ, सिक्स ये और ये दो एट। यहाँ पर भी नंबर ऑफ बॉन्ड क्या है, एट है। अब फाइव स्ट्रक्चर में देखें दोबारा, वन टू थ्री, ये फोर, ये कार्बन हाइड्रोजन फाइव, ये सिक्स, ये सेवन और ये दो हाइड्रोजन के साथ नाइन हो गए। तो नंबर ऑफ बॉन्ड यहाँ पर नाइन हो गए। तो इन केस ऑफ अल्कीन जब हाइपर कंजुगेशन हम डिस्कस करते हैं तो इस केस में जो हाइपर कंजुगेशन है उसको हम सेक्रीफिशियल हाइपर कंजुगेशन कहते हैं, क्योंकि इस, इसमें नंबर ऑफ बॉन्ड जो है वो सेक्रीफाइस कर रहे हैं, मतलब एक बॉन्ड जो है वो कम हो रहा है। अगर हम आइसोवैलेंट हाइपर कंजुगेशन की बात करें तो अभी मैंने free radicle में हाइपर कंजुगेशन को यहाँ पर डिस्कस किया, तो जरा यहाँ पर डिस्कस करते हैं हाइपर कंजुगेशन में। तो नंबर ऑफ बॉन्ड पहले स्ट्रक्चर में देखिए, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया और ये सिक्स हो गया। तो पहले स्ट्रक्चर में नंबर ऑफ बॉन्ड कितने हैं हमारे पास, सिक्स है। जरा दूसरे में आए, ये वन हो गया, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। तो नंबर ऑफ बॉन्ड कितने रहे? सिक्स। अब थर्ड स्ट्रक्चर में देखें, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये six, number of bond six रहे। अब अगर नेक्स्ट स्ट्रक्चर में मूव करें, one two three four five six, number of bond कितने रहे? सिक्स रहे। अब एंड में देखिए one two three four five six, number of bond कितने रहे? सिक्स रहे। इस वजह से इसके सारे के सारे जो कैनोनिकल फॉर्म है, ये जो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर है, ये हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर क्या है? आइसोवैलेंट है। मतलब यहाँ पे एटम की जो वैलेंसी है वो चेंज नहीं हुई, नंबर ऑफ बॉन्ड जो है वो चेंज नहीं हुए, तो इसको हम कहते हैं आइसोवैलेंट हाइपर कंजुगेशन। तो ये हमारे पास स्टेबिलिटी ऑफ अल्कीन थी। अब अल्कीन का ना हम एक आर्डर लिख देते हैं जनरल स्टेबिलिटी का, कि हम सिंपल अल्कीन लिखते हैं, इथीन लिखते हैं। सिंपल अल्कीन क्या है हमारे पास? सबसे पहले इथीन होती है, C H two double bond C H two. ये लेस स्टेबल होगी, किससे लेस स्टेबल होगी जी? वन प्रोपीन से। और ये जो वन प्रोपीन है ये लेस स्टेबल होगी जी, किससे लेस स्टेबल होगी? टू ब्यूटीन से। और टू ब्यूटीन में जो हम स्ट्रक्चर लिखेंगे वो कौन सा स्ट्रक्चर लिखेंगे? सिस स्ट्रक्चर लिखेंगे। अब इससे ज्यादा स्टेबल अल्कीन कौन सी होगी? होगी टू ब्यूटीन, लेकिन वो कौन सी होगी हमारे पास? सॉरी, ये पहले वाली सिस है, ये सिस टू ब्यूटीन। अब जो दूसरी हम ब्यूटीन लिख रहे हैं वो हम लिखेंगे ट्रांस टू ब्यूटीन। अच्छा, एक और भी अल्कीन है जिसकी स्टेबिलिटी बिल्कुल इक्वल है, किसकी इक्वल है? ट्रांस टू ब्यूटीन की इक्वल है, उसको हम कहते हैं जेमिनल। वैसे जेमिनल कौन से कंपाउंड होते हैं? ऐसे कंपाउंड जिसमें दोनों फंक्शनल ग्रुप एक ही कार्बन पे आ जाएं उसको हम जेमिनल कह देते हैं। तो ये दोनों अल्कीन जो है इनकी जो स्टेबिलिटी है वो एक जितनी होगी। फिर इनसे ज्यादा स्टेबल अल्कीन कौन सी होगी? मतलब इससे ज्यादा अगर मैं स्टेबल अल्कीन लिखूं तो मैं लिखूंगा two methyl two butene, two methyl two butene, इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। फिर इससे ज्यादा स्टेबल कौन सी अल्कीन होगी? Two three di methyl Two three di methyl two butene. तो ये हमने लिख दिया two three di methyl two butene. अब जरा यहाँ पर ये देखें, ये अल्कीन की स्टेबिलिटी ऑर्डर है। Number of alpha hydrogen count करें तो पहले में जीरो अल्फा हाइड्रोजन है, दूसरे में तीन अल्फा हाइड्रोजन है, जबकि तीसरे स्ट्रक्चर में सिक्स अल्फा हाइड्रोजन, फोर्थ में भी सिक्स अल्फा हाइड्रोजन। ये नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन मैं लिख रहा हूँ। तो फिर ये फोर्थ जो स्ट्रक्चर है, ऊपर मैं स्ट्रक्चर का नंबर लिखता हूँ वन, ये टू, ये थर्ड स्ट्रक्चर है और ये फोर्थ स्ट्रक्चर है। नीचे मैं अल्फा हाइड्रोजन लिख रहा हूँ, तो अल्फा हाइड्रोजन स्ट्रक्चर थ्री और फोर में सेम है, लेकिन जो स्टेबिलिटी है वो ट्रांस वाले की ज्यादा है कि ट्रांस में जो बल्कि ग्रुप है वो अपोजिट पोजीशन पे आ जाते हैं, और बल्कि ग्रुप के अपोजिट पोजीशन पे आने की वजह से स्टीरिक हिंड्रेंस कम हो जाती है, तो स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। अब सिक्स, ये स्ट्रक्चर फोर और फाइव को जरा देखें, दोनों में जो अल्फा हाइड्रोजन है वो कितने हैं जी, सिक्स है। ये तीन अल्फा हाइड्रोजन, ये तीन अल्फा हाइड्रोजन। अब ये अल्फा हाइड्रोजन को मैं सर्कल कर रहा हूं कि हर अल्कीन में जो अल्फा हाइड्रोजन है वो कौन से है। ये अल्फा हाइड्रोजन को मैंने सर्कल कर दिया यहाँ पर, तो ये हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन है। अब जरा यहाँ पर ये देखें, सिक्स और फाइव दोनों सेम है। सेवन की अगर हम जो स्ट्रक्चर सिक्स है इसको देखें और स्ट्रक्चर सेवन को देखें, तो स्ट्रक्चर सिक्स में जो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन है वो कितने हो गए हमारे पास, नाइन अल्फा हाइड्रोजन हो गए। और स्ट्रक्चर सेवन की बात करें तो अल्फा हाइड्रोजन कितने हो गए हमारे पास, ट्वेल्व अल्फा हाइड्रोजन हो गए। तो अगर अल्फा हाइड्रोजन बढ़ रहे हैं तो नंबर ऑफ कैनोनिकल फॉर्म भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। और नंबर ऑफ कैनोनिकल फॉर्म बढ़ रही है तो मतलब स्टेबिलिटी ऑफ अल्कीन भी क्या हो रही है हमारे पास, इंक्रीज हो रही है। ये सिंपल हमारे पास स्टेबिलिटी ऑफ अल्कीन का ऑर्डर था। नेक्स्ट हमारे पास है एक एप्लीकेशन है Hyperconjugation की। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है हमारे पास स्टेबिलिटी ऑफ या bond length in alkene. Next application है हमारे पास बॉन्ड लेंथ इन अल्कीन। तो अल्कीन के केस में जितने ज्यादा हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनते जाएंगे उतना सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर बढ़ता जाएगा। किसमें सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर बढ़ता जाएगा? कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में। क्या है? More hyperconjugated structure more will be the single bond character in carbon carbon double bond. कि जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है उसमें सिंगल बॉन्ड करेक्टर बढ़ता जाएगा। सिंगल बॉन्ड करेक्टर बढ़ने का मतलब ये है कि कार्बन कार्बन जो डबल बॉन्ड है उसकी बॉन्ड लेंथ में इंक्रीज ज्यादा से ज्यादा होगा जितने हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर ज्यादा होंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक अल्कीन है और एक मैं और अल्कीन लिखता हूं, बॉन्ड सी एच थ्री। अब यहां पर ये देखें ना, इसमें अल्फा हाइड्रोजन जो है वो सिक्स हो गए, अल्फा हाइड्रोजन सिक्स हो गए तो हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर भी क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। और हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बढ़ जाएंगे तो इस जगह जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड इस जगह नहीं रहेगा। जितने ज्यादा हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर होंगे उतनी देर तक ये डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन का यहाँ नहीं रहेगा, अल्फा कार्बन के साथ शिफ्ट हो जाएगा। तो जरा यहाँ पर ये डिस्कस करते हैं इस स्ट्रक्चर को कि मैं कहता हूँ ये हमारे पास एक अल्कीन है, ये दोनों बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होंगे तो ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। अब जरा देखना ये डबल बॉन्ड करेक्टर किस में आ गया, अल्फा कार्बन और sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन के दरमियान आ गया। अब ये जो डबल बॉन्ड शिफ्ट हो गया किसके दरमियान शिफ्ट हो गया, alpha carbon and sp2 hybridise carbon. तो ये जो मैं कार्बन को नेम दे देता हूँ, ये वन, ये टू और ये अल्फा कार्बन जो है इसको हम क्या कहते हैं, ये थ्री कार्बन है, थर्ड कार्बन है। तो अब डबल बॉन्ड कहाँ कहाँ पे आ गया हमारे पास, सेकंड एंड थर्ड कार्बन में डबल बॉन्ड आ गया हमारे पास। नेक्स्ट जो मैं इसकी कैनोनिकल फॉर्म देखूँगा वो क्या होगी स्टूडेंट? पहले हमने इनको काफी ड्रा कर लिया, अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं। नेक्स्ट जो कैनोनिकल फॉर्म होगी वो ये होगी, इसमें डबल बॉन्ड यहाँ पे होगा, ये एक हाइड्रोजन भी है यहाँ, C H bond C H two minus. अच्छा, नेक्स्ट कैनोनिकल फॉर्म क्या होगी हमारे पास? तो यहां पर ये देखें ना, तीन अल्फा हाइड्रोजन होने की वजह से तीन हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर बने और तीनों हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर में जो डबल बॉन्ड है वो किस में रहा है? कार्बन टू और थ्री में, लेकिन एक्चुअल अल्कीन में किस में था? वन और टू में था। तो वन और टू से डबल बॉन्ड शिफ्ट हो जाता है, वन और टू में सिंगल बॉन्ड रहता है। तो जितनी देर वन और टू में सिंगल बॉन्ड ज्यादा रहेगा उतना सिंगल बॉन्ड करेक्टर बढ़ता जाएगा, और जितना सिंगल बॉन्ड करेक्टर बढ़ता जाएगा उतना कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ भी क्या होती जाएगी, इंक्रीज करती जाएगी। अब यहां पर तीन अल्फा हाइड्रोजन थे तो तीन ऐसे स्ट्रक्चर बने हैं जिसमें हमारे पास क्या रहा है, डबल बॉन्ड कार्बन टू और थ्री में रहा है। अगर मैं यहां पर फाइव अल्फा हाइड्रोजन लेके आ जाऊं तो फाइव अल्फा हाइड्रोजन में क्या हो जाएगा स्टूडेंट, हमारे पास फाइव हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर ऐसे बनेंगे जिन हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर में डबल बॉन्ड जो है कार्बन कार्बन का वो टू और थ्री में रहेगा। अगर मैं सिक्स अल्फा हाइड्रोजन लेके आता हूं तो सिक्स ऐसे हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर बनेंगे जिसमें जो डबल बॉन्ड है कार्बन वन और टू के दरमियान नहीं, टू और थ्री, लेकिन वहां पे कार्बन वन टू नहीं होगा, फिर कार्बन की नंबरिंग थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। कहने का मकसद ये है कि डबल बॉन्ड जो है जो एक्चुअल पोजीशन में था जहां पे अल्कीन में, वहां पे नहीं रहेगा, तो डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो जाएगी। अब दूसरा यहाँ पे फैक्टर देखें, दूसरा फैक्टर क्या है जी? दूसरा फैक्टर ये है कि अल्फा कार्बन और sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन, इनके दरमियान जो सिंगल बॉन्ड था, ये जो सिंगल बॉन्ड है मैं इसकी बात करूं, कार्बन नंबर टू और थ्री के दरमियान जो सिंगल बॉन्ड है, अगर इस सिंगल बॉन्ड को देखें तो इस सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ जो है वो डिक्रीज कर जाती है। डिक्रीज क्यों कर जाती है, जरा आगे नेक्स्ट स्ट्रक्चर में देखें, कार्बन नंबर टू और थ्री के दरमियान हर हाइपर कॉन्जुगेशन में क्या रहा है, डबल बॉन्ड रहा है, तो मीन डबल बॉन्ड करेक्टर बढ़ रहा है। जैसे जैसे डबल बॉन्ड करेक्टर वन और टू में कम हो रहा है तो वन और टू कार्बन की बॉन्ड लेंथ इंक्रीज कर रही है, वैसे वैसे कार्बन नंबर टू और थ्री में डबल बॉन्ड करेक्टर बढ़ रहा है, सिंगल बॉन्ड करेक्टर कम हो रहा है, तो इसकी वजह से सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगी। तो कार्बन टू और थ्री की बॉन्ड लेंथ कम होती है, जो नॉर्मल होती है उससे कम होती है। और कार्बन वन और टू की जो डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ होनी चाहिए थी, जो कि 1.34 एंगस्ट्रॉन है, उससे बढ़ जाती है, उससे बड़ी शो होती है। और कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की जो बॉन्ड लेंथ 1.54 एंगस्ट्रॉन होती है, ये 1.54 एंगस्ट्रॉन से क्या हो जाती है, थोड़ी छोटी हो जाती है, लेस हो जाती है। तो ये हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर थे। नेक्स्ट इसी पॉइंट में एक और बात डिस्कस कर लेते हैं, डिसोसिएशन ऑफ हाइड्रोजन, कि जब अल्कीन में ऐसी अल्कीन जिसमें Hyperconjugation होगी या ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें Hyperconjugation होगी, फॉर एग्जांपल ये भी एप्लीकेशन है हमारे पास, किसकी एप्लीकेशन है? Hyperconjugation की एप्लीकेशन है। ये स्ट्रक्चर नंबर वन है और ये स्ट्रक्चर नंबर टू आ जाता है हमारे पास। ये हाइड्रोजन मैं एक ऊपर करके लिख देता हूँ। पहला जो है वो कॉन्जुगेटेड है, मीन Hyperconjugation है, दूसरे में Hyperconjugation नहीं है। तो ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है? स्ट्रक्चर वन में कार्बन हाइड्रोजन की जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है वो ज्यादा होगी, ये स्ट्रक्चर नंबर टू में बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ज्यादा होगी। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, यहाँ पर भी हम बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ही कर देते हैं, तो यहाँ पर बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी लिख देते हैं। तो किसमें ज्यादा होगी स्टूडेंट? तो bond dissociation energy non hyperconjugated structure में ज्यादा होगी, जबकि Hyperconjugated स्ट्रक्चर में कम हो जाएगी। इसमें कम होगी और इसमें ज्यादा होगी। अगर मैं इसकी एग्जैक्ट वैल्यू की बात करूं तो जो आपके पास नॉन Hyperconjugated स्ट्रक्चर है, इसकी जो बॉन्ड एनर्जी होती है वो 98 किलो कैलोरी पर मोल होती है। और अगर मैं Hyperconjugated हाइड्रोजन बॉन्ड की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की बात करूं तो ये 87 किलो कैलोरी पर मोल होती है। उसकी रीजन क्या है स्टूडेंट? ऊपर देखें ना स्ट्रक्चर में जितने भी Hyperconjugated स्ट्रक्चर हमने बनाए हैं उसमें जो अल्फा कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है वो Hyperconjugation में इन्वॉल्व हो जाता है। तो इसमें एक ऐसा कैनोनिकल फॉर्म बनती है जिसमें कार्बन हाइड्रोजन के दरमियान बॉन्ड होता ही नहीं है, मतलब जो बॉन्ड है उसकी जो स्ट्रेंथ है वो कम हो रही है। तो बॉन्ड की स्ट्रेंथ कम होने की वजह से बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी भी क्या हो जाएगी हमारे पास, कम हो जाएगी। ये हमारे पास नेक्स्ट एप्लीकेशन थी बॉन्ड डिसोसिएशन या बॉन्ड लेंथ थी और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी को हमने एक्सप्लेन किया। नेक्स्ट है एक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग पावर।
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट कौन सी हमारे पास है type, electron releasing power of alkyl group in alkyl benzene. अगर हम अल्काइल बेंजीन की बात करें तो अल्काइल बेंजीन में जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग पावर है, किसकी electron releasing power, alkyl group की, वो इंक्रीज करती है या डिक्रीज करती है, इसको हम देखते हैं जरा। स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है डिस्कशन का, electron releasing power of alkyl group in alkyl benzene. तो अगर हम अल्काइल बेंजीन की बात करें तो जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग पावर है वो इंक्रीज करती है या डिक्रीज करती है। तो यहाँ पर अगर मैं टॉलिन की बात करता हूँ, कुछ स्ट्रक्चर लिखता हूँ यहाँ पे, स्ट्रक्चर नंबर वन है हमारे पास टॉलिन, स्ट्रक्चर नंबर टू है हमारे पास, पहला है मिथाइल बेंजीन, दूसरा है हमारे पास इथाइल बेंजीन, तीसरा जो है हमारे पास आइसोप्रोपाइल बेंजीन। यहां पर हम डिस्कस करेंगे आइसोप्रोपाइल बेंजीन को। एंड फोर्थ में हम डिस्कस करेंगे टर्शरी ब्यूटाइल बेंजीन। यहां पर ये देखें किस में अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है। अब इसमें अल्फा कार्बन कौन सी है, वो कार्बन जो डायरेक्ट बेंजीन के साथ लिंक है वो कार्बन अल्फा कार्बन है। अब अल्फा प्रोटॉन को देखें या अल्फा हाइड्रोजन को देखें तो जो स्ट्रक्चर नंबर वन है, स्ट्रक्चर टू है, स्ट्रक्चर थ्री है, स्ट्रक्चर फोर है, तो स्ट्रक्चर वन में नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन क्या है, तीन है। स्ट्रक्चर टू में नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन दो, स्ट्रक्चर थ्री में number of alpha hydrogen one और स्ट्रक्चर फोर में नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जो है वो कितने हो जाते हैं हमारे पास? सॉरी, ये तो स्क्रीन ऑफ थी। स्ट्रक्चर फोर में नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जो है हमारे पास कितने हो गए स्टूडेंट? तो यहाँ पर आ गए जीरो। यहाँ पर ये देखें ना, electron releasing power of alkyl group in alkyl benzene हम डिस्कस कर रहे हैं। तो methyl benzene, ethyl benzene, isopropyl benzene and tertiary butyl benzene है। तो जिसमें अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे उसकी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग पावर उतनी ज्यादा होगी, क्योंकि उसके number of hyperconjugated structure उतने ज्यादा बनेंगे। और जिसमें number of hyperconjugated structure कम बनेंगे उसकी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग पावर भी कम हो जाएगी। ये सिंपल एक फैक्टर था हमारे पास। नेक्स्ट है Heat of combustion. क्या हम Hyperconjugation के थ्रू Heat of combustion को एक्सप्लेन कर सकते हैं? किसको एक्सप्लेन कर सकते हैं? Heat of combustion को एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं Heat of combustion क्या कहती है। जो मॉलिक्यूल जितना ज्यादा स्टेबल होगा उसकी Heat of combustion क्या होगी, उतनी लेस, लेस होगी। मीन Heat of combustion जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है? Stability of hydrocarbon, H C hydrocarbon के। हाइड्रोकार्बन जितनी ज्यादा स्टेबल होगी उसकी Heat of combustion उतनी कम होगी। तो यहाँ पर हम कुछ अल्कीन को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं एक अल्कीन लिखता हूँ, A two methyl beauty two butene, beta option है हमारे पास टू पेंटीन, और चार्ली ऑप्शन है हमारे पास वन पेंटीन, डेल्टा ऑप्शन है हमारे पास आइसो पेंटीन, जिसको हम टू मिथाइल वन पेंटीन भी कह सकते हैं। तो जिसमें अल्फा हाइड्रोजन जितनी ज्यादा होगी, जिसमें नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जितनी ज्यादा होंगी उसके हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर भी क्या होंगे, उतने ज्यादा होंगे, और जितने हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर अल्कीन की स्टेबिलिटी भी उतनी ज्यादा, और जितनी अल्कीन की स्टेबिलिटी होगी उतना उसकी Heat of combustion कम हो जाएगी। तो ये हो गया सी एच थ्री, ये सी एच थ्री हो गया, और यहाँ पर एक हाइड्रोजन हो गया। अगर स्ट्रक्चर वन की बात करें तो उसमें जो अल्फा कार्बन है वो कौन सी कार्बन है, तो ये वाली जो कार्बन है इस कार्बन को हम कहते हैं ये अल्फा कार्बन है, S P two hybridise carbon के साथ लेके, ये भी S P two hybridise carbon है, तो ये भी अल्फा कार्बन और ये भी अल्फा कार्बन। तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन कितनी होगी पहले स्ट्रक्चर में, टोटल नाइन अल्फा हाइड्रोजन है स्ट्रक्चर ए में। अगर मैं स्ट्रक्चर बी की बात करूं तो ये S P two hybridise carbon, ये भी S P two hybridise carbon, तो ये दो अल्फा हाइड्रोजन, ये अल्फा कार्बन, ये भी अल्फा कार्बन, तो ये तीन अल्फा हाइड्रोजन, तो total number of alpha hydrogen कितने हो गए स्टूडेंट, पांच। जरा स्ट्रक्चर सी की बात करें तो ये S P two hybridise carbon, ये S P two hybridise carbon, ये जो कार्बन होगी ये अल्फा कार्बन है, इस पर दो हाइड्रोजन है सिंपल, तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन दो हो गए। अब जरा यहां पर आए डेल्टा ऑप्शन में, ये S P two hybridise carbon, ये भी S P two hybridise carbon, तो ये वाली जो कार्बन है ये अल्फा कार्बन है, कितने हाइड्रोजन है उस पर, सिर्फ एक हाइड्रोजन है। तो जैसे जैसे नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन कम होते जाएंगे वैसे वैसे हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर भी क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे। हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर कम होने से स्टेबिलिटी कम, और स्टेबिलिटी कम होने से Heat of combustion क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो Heat of combustion को हमने डिस्कस किया है। नेक्स्ट हमारे पास एक टॉपिक है छोटा सा, कॉन्जुगेशन के साथ ही है, जिसको हम कहते हैं रिवर्स Hyperconjugation. तो रिवर्स Hyperconjugation क्या है हमारे पास, reverse Hyperconjugation. What is reverse hyperconjugation? Reverse hyperconjugation का मतलब यह है कि ये उसी रिवर्स डायरेक्शन में जाएगी। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक कंपाउंड है, ये हमारे पास एक अल्कीन है। अगर इस अल्कीन में देखें ना तो इस कार्बन पर अब कौन से एटम लग गए हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम लग गए हैं। अब ये कार्बन दोनों इलेक्ट्रॉन यहां से लेके इस कार्बन नंबर, सपोज मैं इसको कह देता हूं ये कार्बन नंबर वन, ये टू, ये थ्री, तो कार्बन नंबर टू को ये ट्रांसफर नहीं कर पाएगी। तो ये carbon number one highly electropositive है, तीन इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप लगने की वजह से ये कार्बन वन क्या करेगी, कार्बन नंबर टू से इलेक्ट्रॉन लेगी और कार्बन नंबर टू जो है कार्बन नंबर थ्री के इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे शेयर करेगी, जो नेक्स्ट हमारे पास कैनोनिकल फॉर्म बनेगी। और इस कार्बन के देखें ना, कार्बन वन के पहले से फोर बॉन्ड है, तो दो बॉन्ड क्या हो जाएंगे, सॉरी दो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, एक क्लोरीन पर शिफ्ट हो जाएंगे।
यहाँ इसका जो पहला रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा, अब क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज आएगा और इस सी एच टू पर कौन सा चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इस पॉजिटिव चार्ज के थ्रू हमने ये इसका, अच्छा नेक्स्ट क्या होगा इसका रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर, तो ये नेगेटिव चार्ज, ये जो नेगेटिव चार्ज है ये यहाँ पे कार्बन क्लोरीन के दरमियान बॉन्ड बनाएगा और ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्लोरीन पर शिफ्ट हो जाएंगे। तो जैसे ही क्लोरीन पर शिफ्ट होंगे, इस क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज, अब इस कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड फॉर्मेशन, ये डबल बॉन्ड सी एच और ये bond C H two. Next reverse hyperconjugated structure क्या होगा हमारे पास, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होंगे और अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन किस पर शिफ्ट हो जाएंगे? क्लोरीन पर शिफ्ट हो जाएंगे। तो जैसे ही क्लोरीन पर शिफ्ट हो जाएंगे, यहाँ पर सी एल नेगेटिव, ये क्लोरीन के दरमियान बॉन्ड, ये भी बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड सी एच, सॉरी यहाँ पे एक बॉन्ड है, और यहाँ पर सी एच टू, और सी एच टू पर कौन सा चार्ज स्टूडेंट? पॉजिटिव चार्ज है। अब ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे बैक डोनेट करेगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ से शिफ्ट होकर यहाँ पे आएंगे, तो नेक्स्ट जो हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा हमारे पास वो कुछ इस फॉर्म में बनेगा। ये क्लोरीन, कार्बन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये सी एच और double bond C H two, तो पहले वाला स्ट्रक्चर बनेगा। अच्छा, इसकी जरूरत क्यों पड़ी रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन की? रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन की जरूरत इस वजह से पड़ी है कि हमारे पास एक कंपाउंड है बेंजोट्राइक्लोराइड। कौन सा है? बेंजो ट्राइक्लोराइड। जब हम बेंजोट्राइक्लोराइड के रिएक्शन करवाते हैं तो ये जो ऊपर ट्राइक्लोराइड ग्रुप लगा है, जिसको हम बेंजोट्राइक्लोराइड भी कहते हैं, बेंजोट्राइक्लोराइड, या इसको हम कहते हैं फिनाइल क्लोरोफॉर्म भी कहते हैं। क्लोरोफॉर्म पर आपने क्या लगा दिया? फिनाइल ग्रुप लगा दिया। ये इसका जो आईयूपैक नेम है वो है ट्राई क्लोरो मिथाइल बेंजीन। तो ये जो हमारे पास स्ट्रक्चर है ये डीएक्टिवेटिंग है और मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है। इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए जो कंसेप्ट पेश किए गए उसको हम रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन कहते हैं। होता क्या है एक्चुअल में, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होते हैं और क्लोरीन यहाँ से इलेक्ट्रॉन लेके ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से। दूसरा जो इसका हाइपर कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर होगा, जो रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा, इसमें यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, कार्बन का डबल बॉन्ड, दो क्लोरीन के साथ बॉन्ड, और ये क्लोरीन पर कौन सा चार्ज? नेगेटिव चार्ज आएगा।
ये डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड, फिर ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शिफ्ट होंगे। नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर बनेगा वो ये बनेगा, यहाँ डबल बॉन्ड, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड और इस कार्बन का डबल बॉन्ड, यहाँ पे भी क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज हो सकता है और नेगेटिव चार्ज किसी और क्लोरीन पर भी शिफ्ट हो सकता है। जैसे हमने पहले स्ट्रक्चर में देखा है कि नेगेटिव चार्ज क्लोरीन का कैसे दूसरे क्लोरीन पे शिफ्ट हो रहा है, यहाँ भी आप शिफ्टिंग करवा सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास हाइपर कंजुगेटेड स्ट्रक्चर बनेगा वो कुछ इस फॉर्म में बनेगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और यहाँ पर कार्बन का इस क्लोरीन के साथ, इस क्लोरीन के साथ बॉन्ड और इस पर सी एल नेगेटिव। नेक्स्ट में क्या होगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएंगे, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएंगे और नेक्स्ट जो कैनोनिकल फॉर्म बनेगी हमारे पास वो कौन सी बनेगी, वो ये फॉर्म बनेगी, कार्बन का तीन क्लोरीन के साथ। अब जरा देखें ना, ये जो हमारे पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बने हैं, इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में स्ट्रक्चर नंबर ये वन था, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव। तो स्ट्रक्चर थ्री, टू, थ्री और फोर में पॉजिटिव चार्ज रेजोनेट कर रहा है, कहाँ पे, आर्थो पोजीशन पे, फिर पैरा पोजीशन पे, फिर आर्थो पोजीशन पे। तो ये आर्थो और पैरा पोजीशन को इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कर देता है रिवर्स Hyperconjugation के थ्रू, और मेटा पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चूंकि कमी नहीं आती, इस वजह से जो आने वाला इलेक्ट्रोफाइल है वो मेटा पोजीशन पर लगता है। इसको हम क्या कहते हैं, मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप कह देते हैं। तो ये सिंपल हमारा Hyperconjugation का टॉपिक था, उसके हमने कुछ एप्लीकेशन डिस्कस की है इन डिटेल में। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम Hyperconjugation से रिलेटेड कुछ ट्रिक्स और कुछ ट्रिक्स तो वैसे हमने डिस्कस कर दिए हैं, कुछ हम इसके शॉर्ट क्वेश्चन लेके आएंगे एमसीक्यूज टाइप कि किस तरह आप इजीली उसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अल्लाह हाफिज।